भारत में मानसून ने दस्तक दे दी है। कई इलाकों में बारिश शुरू हो चुकी है और कई जगह अब जल्द ही बारिश आने के आसार हैं। लेकिन इस बार आई बारिश अपने साथ एक टेंशन भी लेकर आई है, क्योंकि इस वक्त देश एक खतरनाक महामारी कोरोना से जूझ रहा है और इसी बीच मानसून आना अपने साथ एक दस्तक लेकर आया है coronavirus के फैलने की। महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में इस वक्त coronavirus पीक पर है। हर रोज़ coronavirus के नए मरीज निकलकर सामने आ रहे हैं। ऐसे में मानसून की दस्तक चिंताजनक है, क्योंकि बारिश के सीजन में वायरल बीमारियों के होने का खतरा बढ़ जाता है। मानसून आने के साथ ही अस्पतालों में डेंगू, मलेरिया और अन्य वायरल बीमारियों के मरीजों की संख्या बढ़ जाती है। हम पहले से ही एक वायरस की जद में हैं और फिर इन वायरल बीमारियों का खतरा होना एक दो तरफा चुनौती है, जिससे देश को जूझना होगा। इस बीच वैज्ञानिकों ने नई चेतावनी जारी की है। मानसून कोरोना महामारी को और बढ़ाने का काम कर सकता है। Indian Institute of Science Bengaluru और Tata Institute of Fundamental Research Mumbai के शोधकर्ताओं ने अलर्ट जारी करते हुए कहा है कि मानसून के चलते coronavirus के संक्रमण का दूसरा दौर शुरू हो सकता है। आईआईटी बॉम्बे की स्टडी के मुताबिक मानसून के दौरान coronavirus से संक्रमण तेज हो सकता है। स्टडी में दावा है कि ह्यूमिडिटी यानी नमी बढ़ने पर वातावरण में coronavirus अधिक समय तक जिंदा रह सकता है। इस स्टडी को आईआईटी बॉम्बे के दो प्रोफेसरों ने किया है, जिनका मानना है कि अधिक तापमान और कम नमी की वजह से खांसी या छींक के ड्रॉपलेट्स सूखने में कम समय लगता है, लेकिन मानसून के दौरान नमी रहेगी और लोगों की खांसी सूखने में ज़्यादा वक्त लगेगा, इसलिए संक्रमण के फैलने की आशंका है। ये रिसर्च अमेरिका के एक जर्नल में प्रकाशित हुई है। मानसून अपने साथ बीमारियों के साथ ही कोरोना के ज़्यादा बढ़ने का खतरा भी लेकर आया है, इसलिए हमें ज़्यादा सजग और सचेत रहने की ज़रूरत है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.